जय हिंद साथियों, आज हमारी numbersystem की ये फोर्थ क्लास है। इससे पहले हमारी ये तीन क्लास जो हुई है, उम्मीद करते हैं कि आपको वो क्लास बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। आइए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, यहाँ पर कुछ संख्याएं दे रखी हैं और उनमें उसमें पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ी संख्या बताइए। जब भी आपको इस तरीके का प्रश्न देखने के लिए मिले जहां पर पावर दे रखी हो, तो सबसे पहला काम आपका यह रहेगा कि इन पावर को समान करना, पावर को इक्वल करना। जैसे ये दे रखा है दो की पावर पचास और तीन की पावर चालीस, चार की पावर तीस और पांच की पावर बीस। पहला काम आपका ये रहेगा कि ये जो पावर है इन पावर को आप इक्वल करेंगे। तो देखिए दो को कैसे लिख सकते हैं, दो की पावर पचास को दो की पावर पांच गुणा दस, तीन की पावर चालीस को तीन की पावर चार गुणा दस, चार की पावर तीस को चार की पावर तीन गुणा दस और पांच की पावर बीस को पांच की पावर दो गुणा दस। इस दस वाली वैल्यू को छोड़कर बाकी पूरी संख्या का हम ड्राइव करेंगे। दो की पावर पांच का मतलब कितना हो गया, बत्तीस की पावर दस। तीन की पावर चार का मतलब कितना हो गया, इक्यासी की पावर दस। चार की पावर तीन का मतलब हो गया सिक्सटी फोर की पावर दस और पांच की पावर दो का मतलब हो गया पच्चीस की पावर दस। देखिए सबकी पावर इक्वल हो गई, ऐसी कंडीशन में जिसकी बेस वैल्यू सबसे ज्यादा दिखाई देगी वही संख्या सबसे बड़ी होगी। देखिए यहां पर इक्यासी, बत्तीस, चौसठ और पच्चीस, सबसे बड़ी संख्या क्या दिखाई दे रही है, इक्यासी की पावर दस। तो यहां पर ये इक्यासी की पावर दस जो मान है वो तीन की पावर चालीस का है। यहां प्रश्न पूछा है कि सबसे बड़ी संख्या बताइए, तो आंसर क्या होगा, तीन की पावर चालीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दो की पावर दो सौ पचास, तीन की पावर एक सौ पचास, चार की पावर दो सौ और पांच की पावर सौ में सबसे बड़ी संख्या। तो सबसे पहला काम हमारा ये रहेगा कि सब पावरों को इक्वल करेंगे। दो की पावर दो सौ पचास, तीन की पावर एक सौ पचास और चार की पावर दो सौ, पांच की पावर सौ। देखिए दो की पावर दो सौ पचास को कैसे लिख सकते हैं, दो की पावर पांच गुणा पचास, पचास पंजे दो सौ पचास। यहां क्या लिखेंगे, तीन की पावर कितना हो जाएगा ये, तीन गुणा पचास, चार की पावर चार गुणा पचास और ये पांच की पावर सौ को कैसे लिखेंगे, पांच की पावर दो गुणा पचास। देखिए दो की पावर पांच, दो की पावर पांच का मतलब कितना हो गया, बत्तीस, बत्तीस की पावर पचास, तीन की पावर तीन यानी सत्ताईस की पावर पचास, चार की पावर चार, चार की पावर चार का मतलब हो गया दो सौ छप्पन की पावर पचास, और पांच की पावर दो का मतलब हो गया पच्चीस की पावर पचास। जिसकी बेस वैल्यू सबसे ज्यादा दिखाई दे रही है वही संख्या सबसे बड़ी होगी। प्रश्न में पूछा है कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो देखिए सबसे ज्यादा बेस वैल्यू किसकी दिखाई दे रही है, पावर सबकी हमने इक्वल कर ली। जब पावर इक्वल कर ली तो बेस वैल्यू देखेंगे जो सबसे ज्यादा दिखाई देगी वही संख्या सबसे बड़ी होगी। चार की पावर 200, इस प्रश्न के लिए क्या आंसर होगा, चार की पावर 200। यदि इसी प्रश्न में पूछता कि सबसे छोटी संख्या बताइए तो हम देखते सबसे ज्यादा सबसे कम बेस वैल्यू किसकी दिखाई दे रही है, ये 25, तो सबसे छोटी संख्या कौन सी होती, वो ये वाली होती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। देखिए अब जब भी ऐसे प्रश्न आपको देखने के लिए मिले तो विद इन सेकंड्स में ऐसे प्रश्न कैसे हल किए जाते हैं। देखिए किसी भी संख्या का, किसी भी संख्या का वर्ग का इकाई अंक, इकाई अंक देखिए या तो एक होगा या चार होगा या छह होगा या नौ होगा और इसके साथ या फिर पांच होगा। देखिए एक, चार, छह, पांच, नौ किसी भी संख्या के वर्ग में इकाई अंक पर केवल और केवल यही डिजिट आते हैं। इसके साथ शून्य भी आता है, लेकिन शून्य हमेशा डबल शून्य के रूप में आता है, सिंगल शून्य कभी नहीं आता। तो कौन कौन से डिजिट हो गए, एक, चार, छह, नौ और ये पांच। अगर कोई संख्या है उसका वर्ग है तो इकाई अंक पर हमेशा यही आपको डिजिट देखने के लिए मिलेंगे। देखिए यहां पर क्या दे रखा है, पूछा क्या है, प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकती, नहीं पूछा है तो देखिए पांच यानी ये संख्या हो सकती है, छह ये संख्या भी हो सकती है, देखिए एक यहाँ पे देखिए एक दे रखा है ये भी हो सकती है, और ये लास्ट में क्या दे रखा है दो। देखिए कहीं पर भी दो नहीं दिखाई दे रहा है, तो इस प्रश्न के लिए आंसर क्या होगा, कौन सी संख्या नहीं हो सकती है किसी भी प्राकृतिक संख्या का वर्ग, ये वाला ऑप्शन। फिर से समझिए, ये जो हमने डिजिट लिखे हैं एक, चार, छह, नौ, पांच, किसी भी संख्या के वर्ग का इकाई अंक, इकाई अंक का मतलब यह है दाहिनी तरफ से जो पहले वाली संख्या होती है, ये दाहिनी तरफ से पहले वाली संख्या इकाई अंक होती है, ये हमेशा एक होगी, चार होगी, छह होगी, नौ होगी या पांच होगी, या शून्य के रूप में होगी तो डबल होगी। यहां पर ये दो है तो ये संख्या वर्ग संख्या नहीं हो सकती। चलिए सेम इसी तरीके का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। देखिए एक यहां पर आ गया, ये एक इकाई अंक है तो ये संख्या जो है वर्ग हो सकती है। यहां पर पांच आ गया, ये भी संख्या वर्ग हो सकती है। ये चार आ गया, ये भी संख्या वर्ग हो सकती है। और यहां पर सात आ गया तो ये वाली संख्या वर्ग नहीं होगी। संख्या का वर्ग होने के लिए एक, चार, छह, नौ और पांच, ये पांच डिजिट हैं जो आपको याद रखने हैं। यही इकाई अंक पर आपको बार बार देखने के लिए मिलेंगे यदि संख्या पूर्ण वर्ग संख्या है तो। चलिए चलिए अब विभक्त यानी विभाज्यता वाले नियम के सवाल है। प्रश्न है ये आपका कि ये संख्या है जो पूर्णतः तीन से विभक्त हो तो स्टार के स्थान पर कौन सा अंक होगा। अब देखिए तीन से विभाज्यता का नियम, तीन से विभाज्यता का नियम क्या है? तीन से विभाज्यता का नियम, तीन से विभाज्यता का नियम यह है कि अंकों का योग, जो भी संख्या है अंकों का योग तीन से पूर्ण रूप से कटने वाला होना चाहिए। अंकों का, जैसे यहां पे क्या संख्या लिख रही है, वन फाइव सेवन और ये स्टार टू थ्री फोर। हम क्या काम करेंगे, सारे के सारे डिजिट को हम ऐड करेंगे। देखिए एक और पांच छह और छह और सात तेरह और दो पंद्रह और तीन अठारह और चार बाईस। देखिए बाईस अभी तीन से डिवाइड नहीं हो रहा है, लेकिन ये कह रहे हैं कि स्टार के स्थान पर कौन सी संख्या रख दें जिससे कि ये संख्या पूर्ण रूप से तीन से डिवाइड हो। अब तीन से डिवाइड होने के लिए हम बाईस में कम से कम क्या संख्या जोड़ें कि तीन से डिवाइड होने के लिए वो पूर्ण संख्या बन जाए। पूर्ण संख्या बनने का मतलब यह है कि ऐसी संख्या आ जाए जो तीन से डिवाइड हो। देखिए बाईस में अगर हम एक जोड़े तो तेईस हो गया, जो कि तीन से डिवाइड नहीं होगा। अगर हमने बाईस में दो जोड़ा तो बाईस और दो चौबीस, जो कि तीन से पूर्ण रूप से डिवाइड हो जाएगा, आठ बार आएगा। तो बाईस में हमने कितना जोड़ा, दो जोड़ा। अगर हम यहां स्टार की जगह दो रख दें तो ये पूरी की पूरी संख्या का योग कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। तो इस प्रश्न के लिए क्या आंसर होगा, सी। स्टार के स्थान पर क्या आएगा, दो आएगा। तीन से विभाज्यता का नियम यह है कि सभी संख्याओं के अंकों का, यानी जो संख्या के अंक है उनका योग हमेशा तीन से डिवाइड होने वाला होना चाहिए। अगर तीन से डिवाइड हो रहा है तो संख्या पूर्ण रूप से विभाजित हो जाएगी, अगर नहीं हो रहा है तो संख्या तीन से विभाजित नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुप्त अंक ज्ञात करें जिससे यह संख्या चार से पूर्णतः विभाजित हो जाए। देखिए चार से पूर्णतः विभाजित, चार से विभाज्यता का नियम क्या है? चार से विभाज्यता का नियम, चार से विभाज्यता का नियम यह है कि आपके पास मान लीजिए कोई संख्या लिख रही है तीन पांच दो चार, तो हम कैसे पता करेंगे कि संख्या चार से कटने वाली है या नहीं है? इस कंडीशन में आपको ये काम करना होता है कि जो दाहिनी तरफ के जो दो अंक होते हैं आप इनको चेक करके देखेंगे कि ये दो अंक अगर चार से पूर्ण रूप से डिवाइड होंगे तो वो पूरी संख्या, वो पूरी संख्या चार से डिवाइड होने वाली होगी। देखिए चौबीस चार से डिवाइड हो रहा है तो ये पूरी की पूरी संख्या जो है ये चार से डिवाइड होने वाली है। हमें केवल दाहिनी तरफ के दो ही अंकों में भाग करके देखनी है कि चार से डिवाइड होने वाली है या नहीं। अगर चार से डिवाइड हो रहे हैं तो वो पूरी संख्या चार से डिवाइड हो जाएगी। संख्या है आपकी पांच सात नौ तीन आठ नौ और स्टार। मैं कह रहा हूं लुप्त अंक ज्ञात करें जिससे संख्या चार से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। देखिए नौ, अब अगर हम स्टार की जगह एक लिखें, एक लिखें तो यहां से संख्या कितनी बन जाएगी? इक्यानवे। इक्यानवे चार से डिवाइड नहीं होगी। अगर हम स्टार की जगह दो रखें तो संख्या बन गई बानवे और बानवे चार से डिवाइड हो जाएगी। तो स्टार की जगह कौन सा डिजिट आ जाएगा? दो आ जाएगा। स्टार की जगह कौन सा डिजिट आएगा? दो आएगा। कम से कम डिजिट, छोटे से छोटा डिजिट, दो के बाद तीन रखते तब भी नहीं आएगा, चार रखेंगे तब भी संख्या चार से डिवाइड नहीं होगी, पांच रखेंगे तब भी संख्या डिवाइड नहीं होगी, और जैसे ही छह रखेंगे तो संख्या चार से डिवाइड हो जाएगी। लेकिन यहां पर जो ऑप्शन दे रखे हैं आपके ऑप्शन में कहीं भी छह नहीं दे रखा है। अगर छह दिया हुआ होता तो प्रश्न में कहता कि छोटे से छोटी संख्या क्या रखें या बड़े से बड़ी संख्या क्या रखें। अभी आपसे सीधे सीधे प्रश्न क्या रखा है कि कौन सी संख्या लुप्त अंक ज्ञात करें, तो वो हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग इस तरीके के प्रश्नों को हल कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, स्टार का छोटे से छोटा मान क्या होगा जो कि नौ से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। देखिए जो नियम तीन का है, नौ से विभाज्यता का नियम क्या है, जो नियम तीन का है वही नियम, वही नियम नौ का है। जैसे तीन छह तीन छह ये संख्या है, तो ये संख्या नौ से डिवाइड होने वाली है। कैसे? इन अंकों का योग नौ से कट जाना चाहिए, तीन और छह नौ और तीन बारह और छह अठारह, तो ये संख्या नौ से पूर्ण रूप से कटेगी। ये जरूरी नहीं है, नियम समान है, नौ का नियम और तीन का नियम समान है, लेकिन ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि जो संख्या तीन से डिवाइड होने वाली हो, जो संख्या तीन से डिवाइड होने वाली हो वो जरूरी नहीं है कि नौ से भी डिवाइड हो। देखिए तैंतीस तीन से डिवाइड होता है लेकिन नौ से डिवाइड नहीं होता, लेकिन नियम सेम है कि डिजिट जो है, जो अंक है, उनको सबको आप जोड़ लेंगे। आपके प्रश्न की संख्या है छह सात तीन पांच स्टार और एक, छह और सात तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और पांच इक्कीस, इक्कीस और एक बाईस।
आपको भाग करनी है नौ से, तो नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, कम से कम इसमें पांच और होने चाहिए थे तभी हम डिवाइड कर पाते। बाईस और पांच सत्ताईस, तो स्टार के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? पांच आएगी। क्यों? क्योंकि संख्याओं के अंकों का योग नौ से डिवाइड हो जाना चाहिए। हमारे पास अंकों का योग कितना आ रहा है? बाईस, तो हमें इसमें पांच और जोड़ने की आवश्यकता रहेगी, तब हम इसे नौ से डिवाइड कर पाते। सत्ताईस जो है वो नौ से डिवाइड होने वाली संख्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां प्रश्न कह रहा है कि ये संख्या जो है यहां पर लुप्त पद ज्ञात करें जिससे संख्या ग्यारह से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है ग्यारह से विभाज्यता का नियम। देखिए ग्यारह से विभाज्यता का जो नियम है वो नियम यह कहता है कि कोई भी जो संख्या है आपकी, ये हमने संख्या लिख ली चार डिजिट के रूप में, इसमें विषम स्थान और सम स्थान ये दो डिजिट है, इनके अंकों का अंतर कितना आ जाना चाहिए? हमेशा या तो शून्य आए या ग्यारह के गुणज में आए। जैसे ये संख्या लिखी है पैंतालीस पैंतालीस, या एक संख्या ये लिखी है चौवन, चार हजार पांच सौ चौवन और चार हजार पांच सौ पैंतालीस। तो यहां पर करना क्या होता है, अब हम ये कैसे पता करेंगे कि इनमें से कौन सी संख्या ग्यारह से विभाजित होने वाली है और कौन सी संख्या ग्यारह से विभाजित होने वाली नहीं है। तो यहां करना क्या होता है कि विषम स्थान पर आने वाले अंकों को और सम स्थान पर आने वाले अंकों को जोड़ लिया जाता है और उनका अंतर निकाला जाता है। देखिए चार और चार आठ और पांच और पांच दस, इनका अंतर कितने का आ गया? दो का। अंतर हमेशा या तो शून्य आना चाहिए या ग्यारह के गुणज के रूप में आना चाहिए, ग्यारह बाईस इस तरीके का आना चाहिए। देखिए चार और पांच नौ, चार और पांच नौ, तो यानी यहां पर अंतर कैसा आ गया? यहां अंतर आ गया शून्य के रूप में। तो यानी ये संख्या जो है वो ग्यारह से डिवाइड होने वाली है और ये वाली संख्या ग्यारह से डिवाइड होने वाली नहीं है। अब हम यही लॉजिक सेम यहां पर लगाएंगे। ये पूछा है कि लुप्त अंक ज्ञात करें, तो ये हमने संख्या लिख ली, कितनी आ गई? एक पांच छह स्टार नौ चार दो। देखिए विषम स्थान के अंकों को जोड़ा तो एक और छह सात, सात और नौ सोलह, सोलह और दो अठारह। सम स्थान वाले अंकों को जोड़ा पांच, स्टार का मान अभी हमें पता नहीं है, निकालना है, पांच और चार नौ, इनका अंतर कितने का आ गया? नौ का आ गया। अंतर या तो शून्य आना चाहिए या ग्यारह के गुणज में आना चाहिए। अब नौ शून्य लाने के लिए देखिए हमारे पास यहाँ पे नौ है और यहाँ अट्ठारह है, तो इनका अंतर हमें या तो शून्य चाहिए या ग्यारह चाहिए। तो इस अट्ठारह को तो नौ हम बना नहीं सकते, लेकिन ये जो नौ है इसमें हम कितने जोड़े कि अठारह आ जाए, अंतर जीरो लाने के लिए या ग्यारह के गुणज में लाने के लिए। ग्यारह का डिफरेंस हम ला नहीं सकते यहाँ पे क्योंकि अंतर नौ का है।
अंतर नौ का है तो हम यहां क्या करेंगे, इसमें नौ ऐड कर देंगे। नौ ऐड कर दिया, कितना हो गया। अब देखिए यहां पर अगर नौ डिजिट लिख दें तब दोनों सम स्थान और विषम स्थान के अंकों का योग समान आ जाएगा। तो यहां पर क्या आंसर आएगा, डी। स्टार के स्थान पर कौन सा डिजिट आएगा, नौ। देखिए नौ रखने से कैसा आ रहा है, इसका मान तो कितना आ गया था अठारह। अब ये वाली वैल्यू हमने देखी पांच, पांच और नौ चौदह, चौदह और चार अट्ठारह। तो यहां पर स्टार की जगह कौन सा डिजिट आ गया, नौ आ गया। करना क्या होता है ग्यारह के नियम में, सम स्थान, ये जो डिजिट है ये ऑड नंबर्स का है और ये इवन नंबर्स का है। सम स्थान और विषम स्थान वाले अंकों को या एक स्थान छोड़कर एक स्थान वाली संख्याओं को हम जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद देखेंगे उनका अंतर शून्य या ग्यारह या बाईस या तैंतीस, ग्यारह के गुणज के रूप में आना चाहिए। तो इस प्रश्न के लिए क्या आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पूछ रहा है कि यदि ये संख्या ग्यारह से पूर्ण रूप से विभक्त हो तो बाई का मान क्या होगा। देखिए संख्या है one by three by six, ये पूर्ण रूप से ग्यारह से विभक्त संख्या कह रहे हैं। तो देखिए क्या करा हमने, सम स्थान और विषम स्थान वाले अंकों को जोड़ा। तो ये देखिए एक और तीन चार और चार और छह दस। अब इनको जोड़ रहे हैं तो यहां पर कोई वैल्यू है ही नहीं जोड़ने के लिए। तो अब हम दस कैसे ला सकते हैं, देखिए बाई का मतलब जो डिजिट यहां रखा जाएगा वही डिजिट यहां पर भी आएगा। तो दस लाने के लिए क्या करेंगे, अगर बाई का मान हमने पांच रख दिया तो बाई दो बार बाई दिखाए तो पांच और पांच कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और दस ही हमें लेकर आना है, तभी तो हमारे पास अंतर शून्य आएगा। तो बाई, बाई का मान पूछा है तो बाई का मान कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा। ये ग्यारह के, ग्यारह का विभाज्यता का नियम है। ग्यारह का क्वेश्चन बहुत बार, ये विभाज्यता वाला क्वेश्चन ग्यारह का बहुत बार एग्जाम, एग्जामों में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक से दो सौ के बीच कितने पूर्णांक हैं जो दो और तीन दोनों से विभक्त हों। Very very most important question है ये आपका कि एक से दो सौ के बीच कितनी संख्याएं हैं जो दो और तीन दोनों से विभाजित हो। ऐसा नहीं है कि दो से हो रही हो और तीन से हो रही हो, नहीं, दो से भी हो वो संख्या और तीन से भी हो। तो देखिए करना क्या है, देखिए दो और तीन इनका एलसीएम अगर हम निकालेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, छह आएगा। दो और तीन का एलसीएम कितना होगा, छह होगा। हम ये काम करेंगे यहां पर, ये जो हमने एलसीएम निकाला है इस एलसीएम से, जहां संख्या की बात कर रहा है कि दो सौ तक की, तो हम इस एलसीएम से भाग करेंगे दो सौ को और देखेंगे कि भागफल कितना आएगा। भागफल कितनी बार जाएगा, ये जाएगा छह तीन अठारह, दो बचा और फिर छह तीन अठारह, हमें केवल भागफल देखना है, शेषफल से हमें कोई भी मतलब नहीं है। ये शेष बचा, इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। कितनी बार गया? 33, 33 बार। तो 33 ऐसी संख्याएं होंगी जो 2 और 3 दोनों से विभाजित होने वाली होंगी। ठीक है, तो इस तरीके से इन प्रश्नों को हल किया जाता है। आज की क्लास में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये टॉपिक संख्या पद्धति वाले सवाल बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। आज के लिए बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं संख्या पद्धति की नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।